आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने samsung के फ़ोन में lock screen Se camera या फिर जो फ़ोन डायलर होता है वो कैसे रिमूव कर सकते हैं। आइए आज की इस video में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को यहाँ पर ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा lock screen के नाम से, तो आप lock screen वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और जैसा कि आप देख सकते हैं lock screen पर ये जो कैमरा आता है हमें इसे यहाँ से रिमूव करना है। तो नीचे आइए, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा शॉर्टकट्स के नाम से। तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स वाला जो ये ऑप्शन है इसे यहाँ से इस ऑप्शन पर क्लिक करके बंद कर दीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऑफ करने के बाद आपके lock screen से ये कैमरा और जो फ़ोन डायलर होता है वो दोनों रिमूव हो जाएंगे। तो इस टाइप से आप अपने samsung के फ़ोन में lock screen Se camera या फिर डायलर को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।